सारा गटर है, गटर। अब ये सारा गटर बन चुका है, ऐसा गंदा गटर बन चुका है कि इसमें पाँव रखे तो पाँव अंदर दलदल टाइप का बन चुका है। सारा पानी ये बिल्कुल काला पानी गटर का पानी है। पूरे कराची का जो पानी है वो यहीं छोड़ा जा रहा है। इसी में कहाँ से छोड़ा जा रहा है वो पॉइंट भी आपको दिखाता हूँ। इससे सी व्यू का समुंदर तो गंदा हो चुका है, आगे भी बढ़ेगा ये समुंदर अगर इसको रिसाइकल ना किया गया। इसी का पानी जो है कहाँ जा रहा है ये दिखाने के लिए मैं यहाँ आया हूँ मोहम्मदी कॉलोनी के पास। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं Abid Rehmani एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों ये बच्चे जो जा रहे हैं, मैं हम अपने इन बच्चों को देख के मुझे अपना बचपन याद आ गया। हम जब यहाँ पर इक्यानवे से पहले की बात है, ये बच्चे भी जा रहे हैं। हम नाइन्थ मैट्रिक में होते थे, नाइन्टी वन में मैंने मैट्रिक किया है। तो उस टाइम पे हम यहाँ से इसी तरह समुंदर माड़ीपुर के इलाके से समुंदर पैदल आया करते थे। तो आज इनको समुंदर आते हुए देखकर मुझे भी अपना ये बचपन याद आ गया। और पीछे भी बच्चे थे, कैमरा निकालते निकालते देर हो गई। तो आज मैं समुंदर की अपडेट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जुम्मे का दिन है, दो अगस्त दो हज़ार चौबीस जुम्मे का दिन, और समुंदर की क्या पोजीशन है, क्या हालात हैं, आपके साथ शेयर करने के लिए मैं एक दफ़ा फिर समुंदर के किनारे आ चुका हूँ। और मेरी वीडियो को आखिर तक देखिए, आपको इंशाअल्लाह अपडेट दूँगा। आज अस्सलाम वालेकुम। ये लड़के पैदल आ रहे थे और सैंडस्पीड PALS Rescue के सामने ये पानी में उतर गए हैं। आगे जाके देखें पुलिस वाले इनको आकर रोकेंगे। आज जुम्मे का दिन इतना रश नहीं है, तो ये थोड़े लोग हैं, थोड़े लोगों को कंट्रोल कर लेते हैं पुलिस वाले, ज़्यादा लोगों को कंट्रोल करना मुश्किल होता है। हफ्ते इतवार को रश होगा, उसमें मुश्किल होगा यहाँ पर। हाँ, यहाँ पे भी ड्यूटी पे खड़े हैं, इसलिए कि आगे ना कोई जा सके। बाइक वाले या रिक्शे वाले जो समुंदर की तरफ आएँ वो कॉइल चेक करवाएं और प्लगों को ग्रीस लगा कर आएँ। पानी जाने से बारिश की वजह से जो है फिर रास्ते में परेशानी होगी।
आगे देखिए, बच्चों को पुलिस वाले इसलिए मना कर रहे हैं कि तुम इलाके के लोग हो यूनुसाबाद के, फिर तुम यहाँ चौकी के सामने ही आके नहा रहे हो, हमारे लिए मसला होता है।
थे जो हमारे, मैंने आपको बताया कि पैदल चलते हुए आ रहे थे, इन लोगों को इनको कहा कि भैया आप लोग यहाँ क्यों नहा रहे हो, दफ़ा एक सौ चवालीस लगी हुई है।
ये इलाके के यूनुसाबाद के लोग लड़के हैं, तो इनको पुलिस वाले कह रहे हैं आप इलाके के रहायशी हो तो क्या हुआ, आपको भी मना है यहाँ नहाना। समुंदर की आज की अपडेट, पानी की लहरें वही है, अगस्त तक आपको बताया है पानी तेज़ होगा। लोग गाय बगाए थोड़े थोड़े फासले पर अपनी टोलियों के साथ बैठे हुए हैं, इतना रश नहीं है, जुमे का दिन है और बहुत ही खूबसूरत जो है समा है, बारिश लगी हुई है और तेज़ बारिश के बाद अब फिर हल्की हल्की रुक गई थी और अब हल्की हल्की फुहार पड़ रही है। तो <clears throat> इस तरफ सी व्यू जाने का एक अपना अलग मज़ा है, इस तरफ आने का एक अलग खूबसूरती और एक अलग गेम है अपना। आधा घंटा हुआ, पुलिस वाले नहीं रोका आपको? नहीं रोका, आने दिया। तो ये जो बात कहते हैं लोग कि पुलिस वाले रोक रहे हैं, तो बात नहीं रोका तो नहीं रोका है, पैसे लेके तो नहीं आपको आने दिया ना? आप ऐसे आए हैं ना डायरेक्ट। अपनी गाड़ी कौन सी थी आपके पास?
ढाई रुपये एक मेहरान।
दो गाड़ियों में आए हैं, इनसे पैसे नहीं लिए, डायरेक्ट आए हैं, किसी ने नहीं रोका। जो शुक्रिया। <laughs> क्या सोचा आपने, क्या पोजीशन, लोग आए हैं आगे?
वो काफ़ी कम है
हाँ कम है आज जुमे की वजह से पुलिस रोक रही ना, कल आएंगे इंशाल्लाह लोग हफ्ता।
आज जुम्मा, आज मौसम भी काफ़ी ठंडा है, बादल भी है।
हाँ ठंडा है तो लोग घर में ही बारिश का एंजॉय कर रहे हैं। कल हफ्ता इतवार लोग आएंगे तो छोड़ तो रहे हैं, पुलिस अपने तौर पे छोड़ तो रही है, लेकिन लोगों को भी अपने यहाँ के ख्याल करके जो है यहाँ पर आ, कल रश होगा यहाँ पर। तो बहरहाल कल आप लोगों की ड्यूटी टाइट होगी यहाँ पर, हाँ दो दिन ना, क्योंकि अभी पंद्रह अगस्त तक पानी थोड़ा तेज़ है तो हमें भी एहतियात करनी है और अपनी ज़िंदगियों को महफूज रखना है हम लोगों ने। लेकिन लोगों को भी अपने इस समुंदर का ख्याल करना चाहिए, इसमें डूबने से बचना चाहिए। <laughs> डूबने से बचना, कोई भी नहीं आता डूबने के लिए, लेकिन बद एहतियाती इसको डुबोती है ना। तो सही है, बहुत शुक्रिया। आप राउंड पे जा रहे हैं, बहुत शुक्रिया। ओके अल्लाह। अच्छा आज पानी कितने बजे तक ऊपर था? फुल पानी आज सुबह कितने बजे था ऊपर?
साढ़े आठ बजे, और कल साढ़े नौ बजे तक पानी ऊपर होगा।
हाँ, साढ़े आठ बजे का। हाँ, ऊपर, हाँ ऊपर हो।
जो लोग यानी कि यहाँ सुबह सुबह आ जाएँ तो वो सुबह सुबह छः बजे पानी में नहीं घुसे, सात बजे पानी में नहीं घुसे, बल्कि थोड़ा सा नौ बजे लाइफ गार्ड जब यहाँ पहुँच जाते हैं साढ़े आठ नौ बजे तो फिर पानी में घुसो।
नहीं कुछ। फिर आ जाते।
इस तरह से पहले पानी में आप अभी यहाँ ड्यूटी कर रहे हो, कितने बंदे हैं यहाँ पर, कितनी फैमिली है जिनकी ड्यूटी कर रहे हो आप?
नहीं जाना।
मतलब वो आगे तो वहाँ अलग लाइफ गार्ड बैठा हुआ है, ये थोड़ी सी फैमिली है यहाँ पर, दो चार फैमिली है, उनके लिए ये अकेला लड़का यहाँ ड्यूटी पे खड़ा है। इन्होंने नहीं इनको हायर किया हुआ, लाइफ गार्ड रेस्क्यू वालों ने इनको अपनी ड्यूटी पे लगाया हुआ है यहाँ पर। आज हालांकि छुट्टी का दिन है, जुमे का दिन है, फिर भी ये मौजूद है ड्यूटी पर। तो सुबह सुबह आके पानी में घुसने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल। लाइफ गार्ड को जब आ जाए फिर थोड़ा सा सेफ्टी हो जाती है। देख लें आप फिर एक दफ़ा आपके साथ इस खूबसूरत रेत का देख लें नज़ारा, कितनी खूबसूरत रेत है ये। और इसमें गंद डालने से गुरेज करें, अपना गंद यहाँ छोड़ के नहीं जाना, लेके जाना, साथ लेके जाना ना कचरा। नहीं नहीं आप तो नहीं ले जाएंगे, लेकिन लोगों को साथ ले जाना चाहिए ना। बच्चा घबरा गया। मेरे जिन दोस्तों ने मेरी कल की वीडियो देखी साहिल समंदर सी व्यू की, उन दोस्तों को मालूमात होगी कि वहाँ के साहिल और यहाँ के साहिल में जो फ़र्क है। यहाँ का पानी देखें, लेकिन ये समुंदर भी गंदे से गंदा किया जा रहा है, इस पर ख्याल नहीं किया जा रहा। हम समझते हैं कि जो पिकनिक पर लोग आते हैं वो अपना कचरा वेस्ट यहाँ करके जाते हैं, शॉपर फेंक के जाते हैं। ये भी नहीं हमें करना चाहिए। अगर हम बाहर ममालिक में हों तो इस पे हमें भारी जुर्माना अदा करना पड़ेगा, तो क्या वहाँ हम वो जुर्माना बर्दाश्त करेंगे, लेकिन अपने मुल्क को साफ़ नहीं करेंगे। इससे ज़्यादा जो एक हालत है हमारे समुंदर में जो कचरा फेंका जा रहा है, वो मैं आपको आगे चल के दिखाता हूँ। अपने वीडियो के एंड में मैं आपको साथ शेयर करूँगा कि किस तरीके पे हमारे समुंदर को गंदा किया जा रहा है और सारा कराची का गंदा गटर का पानी सारा डायरेक्ट समुंदर में फेंका जा रहा है। इसके लिए हुकूमत के पास पॉलिसियाँ मौजूद हैं, लेकिन उस पर अमल नहीं है। डायरेक्ट उसको समुंदर में फेंका जा रहा है। समुंदर की अपडेट जो मैं आपके साथ हॉक्स बे तो आज मैं नहीं गया हूँ, लेकिन सेंसपीड तक आया हूँ। पुलिस की मोबाइलें अपने तौर पे लगी हुई हैं वहाँ पर, वो लोगों को आने भी दे रही हैं, रोक भी रही हैं, सारा काम चल रहा है। तो लोग कितने आए हुए हैं ये भी मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ। अपने समुंदर में कचरा तो नहीं फेंकना चाहिए, लेकिन हुकूमत के बड़े अदारों से भी मेरी दरख्वास्त है कि हमें जो है अपना ये जो हमारा पूरे कराची का गटर लाइन है इसको रिसाइकल करके फेंकना चाहिए, डायरेक्ट समुंदर में नहीं फेंकना चाहिए। ये हमारे समुंदर के साथ जुल्म है। आपने कल सी व्यू का समुंदर देख लिया था, कितना गंदा था, उसका पानी कितना गंदा था। इसका पानी भी आप देख लें, लहर के साथ देख लें, ये गोल्डन सोने की तरह पानी का रेत है और उसी की तरह जो है अगर इस मिट्टी को हाथ भी लगाएं तो आपके हाथ के साथ ये हाथ धोएं तो साफ़ हो जाएगी, वो हाथ धोएं तो साफ़ भी नहीं होगी, वो आयली आयली पानी है। और ये जितना खूबसूरत हमारा समुंदर है, इसको गंदा करने से हमें बचाना है, हमारी हुकूमत को बचाना है और हमारे लोगों को भी यहाँ आकर गंद नहीं करना चाहिए। उससे अपने कचरे को जो लाते हैं शापर खाने पीने के ये सामान, ये सारा हमें वापस जो है अपने साथ ले जाकर कहीं ज़ाया करना चाहिए, ना कि यहाँ छोड़ के जाना चाहिए। तो बहरहाल हमारा ये साहिल समुंदर बहुत खूबसूरत है, इसकी हमें ही हिफाजत करनी है। तो मैं वीडियो अपनी आगे बढ़ाता हूँ अपने, आप मेरे साथ आखिर तक देखिए कि कहाँ से पूरे कराची का गटर लाइन जो है डायरेक्ट समुंदर में गिर रहा है। ये देखें, जब हम यहाँ आते थे तो यहाँ लोग हमारे शिकार के लिए आते थे, मच्छियाँ पकड़ते थे। ये इतना साफ़ सुथरा इलाका था, इतना साफ़ सुथरा पानी था। अभी ये काला पानी गटर का पानी हो, जितना कराची का गटर है यहाँ छोड़ा जा रहा है। और ये केमाड़ी में और मिल रहा है, और वो बड़े समुंदर में केमाड़ी से पानी बड़े समुंदर में मिल रहा है, सी बी यू में जाके मिल रहा है। तो आपको विज़िट कराता हूँ उस तरफ भी। का पानी जो है कहाँ जा रहा है ये दिखाने के लिए मैं यहाँ आया हूँ मोहम्मदी कॉलोनी के पास। ये है वो कराची का जो आप कहाँ से शुरू होता है, सुराब गोठ से शुरू होता है ये नाला, लियारी एक्सप्रेस से इस नाले के किनारे किनारे बना हुआ है। और ये पानी डायरेक्ट अब समुंदर में गिर रहा है। इसका रिसाइकल प्लांट जो है मैं आपको वो भी दिखाता हूँ कि वो प्लांट किस तरफ है। इसको यहाँ से डायरेक्ट समुंदर में नहीं गिरना चाहिए। ये पूरे कराची का गटर का पानी है, रिसाइकल होगा। इससे जो खाद शाद निकलेगी, जो भी काम की चीज़ निकलेगी, वेस्ट निकलेगा, उसको इस्तेमाल किया जाता है और इस पानी को साफ़ करके जो है ना समुद्र में फेंका जाता है। इस हालत में फेंकने की इजाज़त नहीं, वर्ल्ड का कानून है। इसकी कोई फंडिंग भी आती है, कोई हिसाब किताब भी है। तो वो जो प्लांट है जिसका चीफ जस्टिस को विज़िट कराया गया था एक दौर में, चीफ जस्टिस साकिब निसार यहाँ आया था, रोड फ़ौरन बना दी गए थे रातों रात। और सुबह उनको बताया, उन्होंने कहा मैंने तो कराची समझा कराची जो है ना बहुत गंदा है, तो यहाँ आके मुझे पता चला कि चला कि कराची तो बहुत खूबसूरत है। तो उसके लिए रातों रात रोड बन के उसे खूबसूरत नज़र आया, उसे ये कुछ नज़र ही नहीं आया कि ये पूरे समुंदर को गंदा किया जा रहा है। और इसी का असर जो है केमाड़ी के अंदर, पोर्ट के अंदर ये पानी फिर यहाँ से वो वहाँ से पोर्ट केमाड़ी के अंदर होता हुआ जो है <clears throat> वहाँ जाके मिल जाता है आ, सब बड़े समुंदर में, और सी व्यू की तरफ इसका फिर पानी का बहाव ज़्यादा होता है। तो ये वो गंदा पानी जो सी व्यू की तरफ जाता है, उसमें इसकी आमेज़िश बहुत ही भारी मिकदार में है। और हमारा जो Hawksbay का समुंदर है वो फ़िलहाल इससे पाक है, क्योंकि उस तरफ पानी का बहाव कम होता है। पानी का बहाव इसी तरफ दो दरिया की तरफ और आगे झीलों की तरफ होता है, आगे की तरफ होता है, पानी यहाँ से उस तरफ मूव करता है। तो आगे मैं आपको दिखाता हूँ जो प्लांट है, प्लांट भी दिखाता हूँ और बाकी ज़्यादा तफसील में मैं नहीं जा सकता हूँ। ये सारा नाज़ाबाद की तरफ से आ रहा है, साहब गोड़ से होता हुआ तीन हट्टी का पुल और <clears throat> गुलशन का पुल, ये सारा ये नाला यहाँ पे आके मोहम्मदी कॉलोनी के पास आके यहाँ से इस पुलों से गुजरता हुआ ये लियारी एक्सप्रेस का पुल और यहाँ से गुजर कर ये समुंदर की तरफ चले जाता है।
इस तरह का दूसरा नाला कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया से के साथ साथ गुजरता है।
तो चलें अब इसकी रिसाइकल प्लांट की तरफ चलते हैं। तो अभी ये जो हमारे वहाँ पे पुल पुल जो मैंने पुल दिखाए थे सैंडस्पीड जाते हुए, Hawksbay समुद्र जाते हुए, तो वो भी पुल के गारा आपको इसी तरह नज़र आ रहा था, उसकी बुनियाद भी इसी तरह थी जिस तरह ये है, वो भी इस तरह हो गया। पहले ऐसा नहीं था, जबकि पहले वो नीचे से साफ था, वहाँ हम मछलियाँ पकड़ते थे, वहाँ जाल डालते थे लोग, वहाँ कश्तियों में लोग शिकार करते थे। अब तो वहाँ पे इसके कोई अंदर कोई उतरेगा वो बेहोश हो जाएगा, तो उसके अंदर भी उतरेगा बेहोश हो जाएगा, इसका और उसका कलर में कोई फ़र्क नहीं रह गया। मुड़ता है रिसाइकल प्लांट यहाँ से शुरू होता है। तो मैं यहाँ आया तो नहीं हूँ, आपके साथ शेयर करता हूँ। इस गंदे पानी के अंदर से गुजर के जाना पड़ेगा, अल्लाह खैर करे। तो ये रोड टूटा फूटा था, रातों रात बना दिया गया था जब चीफ जस्टिस ने आना था यहाँ पर। रिसाइकल प्लांट की तरफ ये रास्ता जाता है, यहाँ से शुरू होता है वो एरिया सारा रिसाइकल प्लांट का। और आगे जो इसकी नदियाँ बनी हुई हैं बड़ी बड़ी, एक एक एकड़ पर जो उसकी क्यारियाँ बड़ी बड़ी बनी हैं, दो दो तीन तीन एकड़ पर, वो सारी मैं आपको दिखाता हूँ। वो आगे की तरफ जाएंगे हम, तो यहाँ से स्टार्टिंग है इसकी। और <clears throat> ये सारा मतलब पानी इससे बाईपास होकर डायरेक्ट समुद्र में गिर रहा है। <clears throat> ये देखें, ये रिसाइकल प्लांट है, जहाँ से ये जो लगे हुए हैं आप देख रहे हैं, ये पाइप लाइनें लगी हुई हैं। तो यहाँ से इन क्यारियों में पानी डाला जाता है। बस ये दिखाने के लिए ये हाथी के दांत हैं, इस पर अमल दरामद नहीं है। जिस तरह यहाँ से टोटल पानी कराची का यहाँ से रिसाइकल होकर समुद्र में गिरना चाहिए। ये बड़े बड़ी क्यारियाँ बनाई हुई हैं और ये कोई बहुत लंबे एरिया में, कोई आठ दस किलो किलोमीटर के एरिया पे फैला हुआ है। लंबाई में बता रहा हूँ, साइड को नहीं बता रहा हूँ, साइड में तो वो आगे तक दूर तक नज़र देख रहे हैं आप। तो यहाँ से ये सारा यहाँ से यहाँ गिरना चाहिए, फिर वो प्लांट इस तरह इसके तरतीब से किसी को इसके बारे में सही मालूमात हो वो खुद समझ सकता है इसको कि ये क्यारियों में फिर ये जब खुश्क होता है पानी और उसमें जो ये खाद निकलती है, जो कचरा निकलता है, वो उसको इस्तेमाल में भी लाया जा सकता है। और पानी यहाँ से कचरा बैठ जाता है और पानी साफ ऊपर वाला पानी जो है वो साफ़ पानी समुद्र में डाला जाता है। जबकि ये यहाँ से इसको इस्तेमाल कम किया जा रहा है, डायरेक्ट पानी बाईपास करके समुद्र में ही फेंका जा रहा है। तो इससे समुंदर सी व्यू का पानी और जटी का पानी और ये जो पुलों में पानी आ रहा है, ये सारा पानी काला और गटर वाला हो रहा है। इसी वजह से हो रहा है कि इसको इस्तेमाल में नहीं लाया जा रहा। ये सिर्फ एक कागज़ी कार्रवाई में मेरे नज़र में ये चल रहा है, इससे आगे इसको बिल्कुल ही नहीं चलाया जा रहा है। इसका एक छोटा सा प्लांट जो हमारे इलाके में, माड़ीपुर के इलाके में लगाया हुआ है, ग्रेक्स के इलाके में, उसको भी चलाते थे, उसकी मोटरें वगैरह भी ख़राब हो गई हैं। अभी उसको भी डायरेक्ट पानी, पहले उसमें हम देखते थे इस मोटर से उस क्यारी से उस क्यारी में पानी फेंकते थे, उससे कुएँ में फेंकते थे, वहाँ से फिर समुद्र में जाता था डायरेक्ट। अब वो भी डायरेक्ट मोटरें ख़राब हो गई हैं, उसको ही अमल उस पर भी अमल नहीं किया जा रहा। वो मोटरें कौन सही कराएगा? और पहले लगा लेते हैं लाखों करोड़ों का ख़र्चा करके, जिस तरह आर ओ प्लांट हमारे लगाए गए हैं समुद्र के पानी को मीठा करने के लिए, करोड़ों की मोटरें लगाई गई हैं, सिस्टम लगाया गया है, वो सिस्टम तबाह और ज़ाया, अब वो पड़ा हुआ है, उस पर कोई अमल दरामद नहीं, पानी वही कोई अवाम पानी में परेशान है। इसी तरीके पे ये प्लांट लगाए हैं, इनमें करोड़ों के अरबों के खर्चे हैं इस पर, और इसको अब इस्तेमाल में नहीं लाया जा रहा, तो समुद्र में फेंका जा रहा है इसका पानी। समुद्र गंदे से गंदा होता चला जा रहा है। <clears throat> मेरी वीडियो समुद्र के तहफ़्फ़ुज़ के लिए होती है, आपको तो पता है, लोगों के और समुद्र के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, ठीक है। अब मैं आपको वो अपने इलाके का छोटा सा प्लांट दिखा के अपनी वीडियो को ख़त्म करूँगा। बहुत शुक्रिया। तो ये वो पाकिस्तान मैरीन एकेडमी है सामने, और वो सिस्टम जो वहाँ से मैं आपको दिखा रहा था चलता हुआ यहाँ तक आता है और यहाँ से ये आके समुद्र में गिरता है। तो लेकिन गिरना चाहिए था, गिरता नहीं है। तो बहरहाल यहाँ पे कब्ज़े किए जा रहे हैं और इस ये उसी प्लांट की जगह है, वाटर बोर्ड की जगह है, सारा सिस्टम ये उसी सिलसिले में आता है। तो यहाँ कब्ज़ा माफिया अपना कब्ज़े करने के चक्करों में थी और प्लांट को इस्तेमाल ही नहीं किया जा रहा। तो अपनी वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। बस इस पे अमल किया जाए, देखा जाए कि समुंदर में इतना कचरा फेंका जा रहा है, कि समुंदर में डायरेक्ट कचरा जा रहा है, इसको रिसाइकल नहीं किया जा रहा है। इस पे अगर कोई अमल कर सकता है, करवा सकता है तो करे और करवाए अमल इस समुंदर को साफ़ रखने के लिए। तो इस प्लांटों को इस्तेमाल किया जाए, इसकी तनख्वाहें भी चल रही होंगी, सब कुछ चल रहा होगा, सब सिस्टम। ये कहाँ जा रहे हैं पैसे? मुल्क के हर अदारे में यही हाल है, हर अदारे का यही हाल है। तो अपनी वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। कल नई अपडेट के साथ मैं समंदर की वीडियो, हॉक्सबे और सैंडस्पीड की वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर होऊंगा। लोगों का क्या रश है ताकि इतवार को प्लान करने वाले कल हफ्ते की वीडियो देखकर प्लान अगर आपने इतवार का करना हो तो आप आसानी से प्लान कर सकते हो। बहुत शुक्रिया, इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़। ये जो कमरा नज़र आ रहा है कोने में मस्जिद के मीनार के पास, सफ़ेद कमरा, नेल्सन का इस पर पेंट हुआ हुआ है, मतलब रंग हुआ है और इश्तिहार लगा हुआ है। ये ये चार दीवारी, तो ये सारा ये देख रहे हैं, ये नाला बना हुआ है, यहाँ से ये जा रहा है और ये सामने, तो इसका ये सिस्टम सारा जो है ये हमारे पी एफ मसरूर बेस और ये माड़ीपुर ग्रेस के इलाके का जो पानी यहाँ गिरता था उसको यहाँ सफा करके और इसको आगे फेंका जाना था समुद्र में।
तो ये भी मोटरें नकारा हो चुकी हैं, अब काम नहीं कर रही हैं। पहले काम करती थी, मोटरें चलती थी, सब कुछ होता था। अब ये डायरेक्ट जा रहा है सिस्टम, अब वहाँ से पानी आ रहा है और डायरेक्ट आगे जा रहा है। ये भी एक छोटा सा सिस्टम भी नाकाम हो चुका है।